नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको WhatsApp से जुड़ी हुई एक ऐसी जानकारी देने वाला हूं जो आपके बहुत काम आने वाली है। दोस्तों दोस्तों WhatsApp की एक ऐसी setting के बारे में आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा जिसे आपको हमेशा ऑन रखना चाहिए और वो बहुत ही फ़ायदेमंद भी है। दोस्तों दोस्तों सभी के फ़ोन में WhatsApp होता है और सभी लोग WhatsApp को यूज़ भी करते हैं और WhatsApp के अंदर आपकी बहुत सारी प्राइवेट बातें, प्राइवेसी छुपी होती है और आप हमेशा ये चाहते हैं कि आपका WhatsApp कोई दूसरा ना देख ले और उसको आप प्रोटेक्ट करने के लिए भी लगे रहते हैं। और दोस्तों WhatsApp के ऊपर आपने बहुत सारी वीडियोस भी देखी होगी यूट्यूब के ऊपर जिसमें ये बताया भी जाता है कि आपके WhatsApp को हैक कैसे करें या WhatsApp का डाटा कहीं दूसरे WhatsApp या फ़ोन के ऊपर कैसे देखें। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि क्या आपके WhatsApp को चोरी किया जा सकता है या हैक किया जा सकता है। तो दोस्तों ऐसा नहीं होता। WhatsApp जब हम अपने WhatsApp को दूसरे फ़ोन के अंदर जब हम देखते हैं तो वो हमें ही परमिशन देते हैं कि हमारे फ़ोन का जो WhatsApp है दूसरे फ़ोन के अंदर चले। तो अब अगर आपको ये डर रहता है कि हमारा WhatsApp दूसरे फ़ोन के अंदर ना चले और ऐसी कोई आप एक चीज़ ढूंढ रहे थे तो WhatsApp ने ही आपके फ़ोन के अंदर एक ऐसी setting दे रखी है जिसे आपको हमेशा ऑन करके रखना चाहिए, तो आप इस तरह के खतरे से भी बच सकते हैं। तो चलिए उस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। अब देखिए आपको दिख रहा होगा मैंने WhatsApp ओपन कर लिया है। अब WhatsApp ओपन करने के बाद आपको करना क्या है, WhatsApp ki setting के अंदर चले जाना है। अब आप में से सभी लोगों को ये पता होगा कि WhatsApp ki setting कहाँ पर होती है, तो वो setting के ऑप्शन के ऊपर आपको चले जाना है। अब यहाँ पर करना क्या है, setting पर जाने के बाद आपको यहाँ अकाउंट्स के ऑप्शन पे जाना है। अकाउंट्स के ऑप्शन के ऊपर जाने के बाद आपको यहाँ पर प्राइवेसी के ऑप्शन के ऊपर जाना है। प्राइवेसी के ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर अब नीचे जाना है और नीचे आपको एक ऑप्शन दिखेगा फिंगरप्रिंट Lock का। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि फिंगरप्रिंट Lock क्यों ज़रूरी है। दोस्तों देखिए WhatsApp को बचाने के लिए या प्रोटेक्ट करने के लिए आप में से बहुत सारे लोग बहुत सारी एप्लीकेशन यूज़ कर सकते करते हैं, जैसे कि WhatsApp lock या एप्लीकेशन Lock. तो उसके अंदर क्या होता है, आप दूसरे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं फ़ोन में और उसके आधार पे अपने WhatsApp के ऊपर आप Lock लगा के रखते हैं ताकि कोई दूसरा आपके WhatsApp की चैट को ना देख ले या WhatsApp को ओपन ना कर ले। लेकिन अगर दूसरे बंदे को उसका पिन या पासवर्ड पता है तो आपके WhatsApp को वो ओपन कर सकता है या कर लेगा। तो यहाँ पर जो WhatsApp ने ये इतना बढ़िया एक फीचर दिया हुआ है फिंगरप्रिंट Lock का, इसे ज़्यादातर लोग जो है वो बंद करके ही रखते हैं और यहाँ पर मैंने आपको दिखाने के लिए इसे बंद भी किया हुआ है, लेकिन मैं इसको यूज़ करता हूँ और आपको इसको यूज़ करना चाहिए। अब इसको आप इनेबल कैसे करेंगे उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ये यहाँ पर ओपन करने के लिए कहेगा। अब इससे होगा क्या दोस्तों, जब आप इसे ऑन कर देंगे तो जब भी आप अपने WhatsApp को ऑन करेंगे या ओपन करेंगे तो आपका फिंगरप्रिंट्स हमेशा मांगा जाएगा। आपका फिंगरप्रिंट्स हमेशा मांगा जाएगा, बिना फिंगरप्रिंट्स के आपका WhatsApp ओपन नहीं होगा। तो बहुत ही खास फीचर है जो WhatsApp ने अपनी setting के अंदर ये दिया हुआ है, इसे हमें हमेशा इनेबल करके रखना चाहिए। अब देखिए मैं इसे यहाँ पर इनेबल करता हूँ, तो जैसे आप इसे टच करेंगे तो आपको अब अपना अंगूठा, चाहे सीधे हाथ का चाहे उल्टे हाथ का, फिंगरप्रिंट्स आपको देने के लिए अपने फ़ोन के जो फिंगरप्रिंट्स का जो सेंसर जो फ़ोन में पीछे दिया गया होता है, कईयों में फ्रंट पे दिया होता है, कईयों में साइड में, तो जहाँ भी दिया हुआ है आपको अपना फिंगरप्रिंट्स वहाँ पर लगाना है। जैसे आप वहाँ पर लगाएंगे तो ये यहाँ पर आपका फिंगरप्रिंट्स को डिटेक्ट कर लेगा। डिटेक्ट करते ही आपको इसे अप्लाई कर देना है और सेव कर लेना है। बस आपका जो फिंगरप्रिंट का जो ये ऑप्शन है ये चालू हो जाएगा और ये सिक्योरिटी आपको मिलने लग जाएगी और सेफ्टी आपके WhatsApp की बनी रहेगी। तो इस फीचर को, इस सेटिंग को आपको हमेशा ऑन करके रखना चाहिए ताकि आप अपने WhatsApp को हमेशा सेव रख सकें। ये बहुत ही फ़ायदे का सौदा है, इसे आप ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।